श्रीनाथ जी गुरु जी को Alakh Aadesh, माँ भगवती को Alakh Aadesh, रांची वाले Bhairava बाबा को Alakh Aadesh, आप सभी को आदेश आदेश। मौसम खराब है, पहला जो चैट है उसको हम लोगों को पॉज करना पड़ा। तो मैं बता रहा था कि जब आप मंत्रों के बारे में सोचते हैं कि मुझे मंत्र की साधना करनी है, तो मंत्र का व्यवहार आपके प्रति क्या होगा ये आपको जानना चाहिए। आप लोगों के हिसाब से मंत्र सजीव नहीं होता है, मंत्र बोलने की, की चीज है, लेकिन मंत्र सजीव होता है क्योंकि उसमें वाइब्रेशन होता है, उसमें प्राण होता है, और आप में और मंत्र में समन्वय बैठे ऐसे मंत्रों को चुनना चाहिए। तो कैसे चुनते हैं ऐसा मंत्र? सबसे पहला बात आपको जानना चाहिए कि कुलाकुल चक्र, कुलाकुल चक्र से आप कितने प्रभावित हो रहे हैं। क्या होता है कुलाकुल चक्र? नाम तो बहुत भारी लग रहा है, लेकिन इसका सीधा मतलब है कि आपका कुल और जो मंत्र का कुल है वो एक होना चाहिए। तो कैसे समझिएगा कि आपका जो कुल है और जो मंत्र का कुल है वो एक है? तो आपके जीवन से आपका दो नाम होगा, एक होगा आपके राशि के अनुसार नाम और दूसरा होता है आपका जो घर में गृहस्थ जीवन में नाम है वो नाम। अगर आपके नाम का पहला शब्द और आप जो मंत्र करना चाह रहे हैं उस मंत्र का पहला शब्द एक है, तो दोनों का कुल चक्र मिल जाता है। ऐसा होने से ये ज्यादा संभावना बनती है कि वो मंत्र आपका सिद्ध हो जाए। इसमें ज्यादा से ज्यादा जो आपके कुंडली में आपका नाम है, कुंडली में नाम अलग होता है, या फिर कुंडली से जो बताया गया आपका नाम है उस नाम से अगर आपका मंत्र है, आपका नाम है, तो उस अक्षर से शुरू होने वाला मंत्र वो आप करें तो आपके लिए ज्यादा सिद्धिदायक होगा, वो देवता आपके लिए ज्यादा सिद्धिदायक होते हैं। कुलाकुल चक्र पूरा जो है पचास वर्णों का होता है और इसको विभाजित करता है फिर पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश में। ठीक है, अगर जैसे पृथ्वी में छोटी उ से उ है, बड़ी उ है, अ है, इस तरीके से चार वर्णों में विभाजित किया गया है। इसके लिए आप लोग अगर गुरु के सानिध्य में है तो उनसे पूछ लेंगे। तो जैसे पृथ्वी तत्व में आपका नाम आ रहा है, ठीक है, और अग्नि तत्व का आप मंत्र करना चाह रहे हैं तो वो संभव नहीं होता है। आप अग्नि तत्व में आपका नाम आ रहा है, जो अक्सर अग्नि तत्व में आते हैं उसमें आपका नाम शुरू हो रहा है, और आप कोशिश करिएगा कि जल तत्व का जो है आप साधना करें, तो वो संभव नहीं होता। जैसे ये रॉकी विक्टर, इनका नाम रॉ से शुरू होता है, तो रॉ जो है वो अग्नि कुलाकुल चक्र में आता है, ठीक है। और मान के चलिए ये भेदन करना चाहे, भौ से भेदन, भेदन जल से है, सौ से होता है स्तंभन, तो स्तंभन करना चाहे, ये जल तत्व है, तो ये जो अगर इनका नाम रॉकी सही में है तो इनसे ये दोनों साधनाएं नहीं हो पाएंगी, ठीक है। इससे अच्छा कि ये कुछ ऐसी साधनाएं करे जैसे आकर्षण इनसे बिल्कुल होगा, चेटकी साधना इनसे बिल्कुल होगा। क्यों? क्योंकि इनका कुलाकुल चक्र मिलता है आ, नाम के अक्षर के अनुसार। तो पृथ्वी तत्व में अगर आप हैं तो आप जल चक्र, वायु जो है आपका शत्रु है, और जल कुलाकुल चक्र का आप मंत्र कर सकते हैं। नहीं समझ रहे तो फिर समझाता हूं। वर्णों को आपके नाम से के पहले अक्षर से मिलना चाहिए। अगर सटकर्म करना है या फिर किसी भी मंत्र को करना है तो उस विद्या का पहला अक्षर और आपके नाम का पहला अक्षर सेम हो, इसको ध्यान रखें, ठीक है। दूसरा, वर्णों को पांच तत्वों में विभाजित किया गया है, ठीक है। तो आप अगर आपका कुछ और नाम है और आपके <coughs> आपका वर्ण और मंत्र का वर्ण सेम नहीं है, तो आपको सबसे पहले जानना चाहिए कि आप कुलाकुल चक्र के किस वर्ण में आते हैं। पृथ्वी में आते हैं, जल में आते हैं, अग्नि में आते हैं, वायु में आते हैं, आकाश में आते हैं। अब मान के चलिए कि आपका नाम उ, औ, अ, ग, ज, ड, न, ब, ल, छ इन शब्दों में आता है। आप पृथ्वी कुलाकुल के व्यक्ति हो गए। पृथ्वी कुलाकुल के व्यक्ति हो गए, इसका मतलब है कि आप आकाश और जल कुल का मंत्र कर सकते हैं, वायु कुल का मंत्र आप नहीं कर सकते। तो वायु कुल में कौन कौन सा आता है? तो अ, आ, ए, क, च, ट, त, प, य, स। इसी तरीके से हर पंच तत्व का अपना अपना एक कुल है, ठीक है। और उस कुल का मंत्र आप कर सकते हैं जो आपका मित्र कुल हो, और जो आपका शत्रु कुल हो उसको आप नहीं कर सकते हैं। तो दो विषय, पहला नाम मिलाइए, दूसरा कुल मिलाइए, ठीक है। इतना करने के बाद फिर राशि चक्र में आता है कि आपका राशि जो है वो उस मंत्र से मिलता है कि नहीं। देखो, गुरु जब आपको मंत्र देते हैं ना तो बड़ा सोच समझ कर देते हैं, ठीक है। राशि मिलाइए, कुल मिलाइए, कुलाकुल मिलाइए, सब मिला करके उसके बाद आपके स्वभाव के अनुसार आपको अग्नेय या सौम्य मंत्र मिलता है।
उसमें भी गुरु फिर देखता है कि आपको कूट मंत्र दिया जाए कि अकूट मंत्र दिया जाए। आपके मंत्र का हर एक शब्द जो वर्ण का होता है उसका एक मतलब होता है। जैसे लोग बोलते हैं साबर मंत्र लोकल भाषा में बोला गया, तो उसमें जो शब्दों का चयन है, जो शब्द लाए गए, जैसे कुकरे का चाल बिलारे का छीना, एक शब्द है, एक मंत्र है। तो लोगों को लगता है ये तो कुछ भी बोल दिया, लेकिन ये कुछ नहीं बोलते हैं। हर मंत्र का, हर शब्द का एक मतलब होता है। जैसे आ, जैसे मैंने अभी बोला कुकरे, कुकरे का छान बिला, तो कुकरे में क पहला शब्द है, तो क जो शब्द है वो विष बीज होता है, ठीक है। और रॉ, जैसे कुकरे, तो जब रॉ का प्रयोग हो गया तो रॉ है वो अग्नि बीज है। मतलब ये मंत्र जिसके लिए बे कुकरे का और बिलारे का छीना, ये बहुत उग्र मंत्र है, ये उग्र मंत्र चलाने के लिए है। समझ में आ रहा है? अब जैसे किसी शब्द का शुरुआत अ से है, ओम, अ ओ ओम, ओम का है, तो अ जो शब्द होता है वो शब्द खुद में मृत्युनाशक होता है, क्योंकि वो वासुदेव का रूप है। आ उसमें लग गया तो आकर्षण करने का, आकर्षण और लोगों को आकर्षित करने के लिए इस बीज का प्रयोग होता है। तो मेरा मतलब है कि हर मंत्र में हर शब्द इंपॉर्टेंट होता है। देखिए शुरू हो गया लक्ष्मण भूतेकर जी मुंजा साधना बताए। अभी आप लोग साधना ही मत पूछे, सुनिए कुछ अच्छी अच्छी बात बता रहा हूँ, मिलेगा नहीं आपको। एक बार सवाल भी देख लेता हूँ। सृष्टि की जब शुरुआत हुई थी, वही सब सवाल है जो पुराने हमेशा आते रहते हैं, कुछ नया नहीं आ रहा। Bhairava जी का कोई ऐसा मंत्र दीजिए जिसमें मंत्र सर्व कार्य सिद्ध हो जाते हो। एक चीज बताइए, शॉर्टकट खोजते कहाँ है? क्यों आपको Bhairava जी का एक ही मंत्र चाहिए जिससे सब काम हो जाए? Bhairava जी ने पूरा Bhairava तंत्र दिया, पूरा करो। उन्होंने इतना बोला तुम कुछ कर लो। ये जो शॉर्टकट लोग क्यों ढूंढते हैं तंत्र में? और देखो मंत्र का उद्देश्य, ये विषय मैं बताना भूल गया आप लोगों को, बड़ा मैं साइंटिफिक तरीके से समझाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन मंत्र सिद्ध किसी का क्यों नहीं होता है, उसके पीछे सबसे बड़ा कारण है कि जो शुरुआती लक्षण होते हैं ना, जो मूल तत्व होते हैं लक्षण के, वो निन्यानवे परसेंट साधक में नहीं होते, वो लाभ के दृष्टिकोण से आते हैं। आप में से कितनों को पता है मूल तत्व मंत्रों का, मुझे ये नहीं पता, लेकिन मैं आपको चार पांच गुण बताता हूँ। मंत्र सिद्धि का जो सबसे पहला गुण होता है वो होता है श्रद्धा। आप जो मंत्र जाप है, जो साधना कर रहे हैं, वो भले के लिए और कल्याण के लिए कीजिए, और उससे क्या आपको वापस आएगा उसके बारे में मत सोचिए। आप साधना शुरू करते हैं, पहले सोच लेते हैं इस साधना से मुझे ये मिलेगा, या फिर इस साधना में पता नहीं मेरा सफल होगा कि नहीं, मुझे दिखेंगे कि नहीं दिखेंगे देव। देखो गीता में लिखा गया है कि जो अज्ञानी और जो अश्रद्धालु व्यक्ति होता है ना, जिसके मन में शंका हो गई, वही विनाश का कारण होता है। तो मंत्र देवताओं की साधना करने के लिए रिजल्ट की चिंता मत करो, पहले तो करो कि मैं करूंगा तो कुछ होगा, पहले ही सोचने लगे कि क्या होगा। दूसरा, धैर्य होना चाहिए मंत्र साधना में कि मैं कर रहा हूं तो इसका रिजल्ट आएगा। अगर इकतालीस दिन में नहीं आया तो वो मंत्र या तंत्र या यंत्र की कमी ना हो के तुम्हारी कमी है, तो उसमें और लगो। गुरु ने जो बोला वो अकाट्य होता है। गुरु के शब्दों को फिर आजकल, पहले किताबों में लोग देखते थे, दूसरे गुरुओं से देखते थे, आजकल महागुरु गूगल और यूट्यूब हो गया, उसमें चेक करने लगे हैं। शुद्ध रहो, शुद्ध रहो मतलब सिर्फ नहाओ मत, मन से शुद्ध रहो। चौबीस घंटे बिना किसी की शिकायत करे जिंदा रहने की कोशिश करो। चौबीस घंटे बिना किसी के बारे में बुरा सोचे जो है जिंदा रहने की कोशिश करो। चौबीस घंटे में अगर ये दोनों कार्य कर लिए तो जीवन जो है तुम्हारा बहुत ही क्या कहते हैं बदल जाएगा। और तीसरा आसन, आसन को सिद्ध कर लो, आचार विचार तुम्हारे शुद्ध होने चाहिए। हम्म तो ये मंत्र दे दो, वो मंत्र दे दो, Bhairava जी का मंत्र दे दो जिससे मैं लखपति हो जाऊं, ये सब मत क्या करो, साधना करो। क्या चाहिए वो तो देवता खुद देते हैं, ठीक है। अब समझो, अब जैसे मंत्र दे दिया किसी ने कि जैसे मैंने कल किसी को मंत्र दिया, एक बीज अक्षर दिया, अब अगले ने पूछा भी नहीं कि गुरुजी आपने क्यों बीज दिया है। तो देखो आठ मुख्य बीज हैं, जैसे मैंने तुम पहले भी बताया था, पहले ओम आया, फिर ऐम ह्रीम क्लीम आया, ठीक है, वैसे करके बीज मंत्र बढ़ते चले गए, लेकिन आठ मुख्य बीज माने गए जिसकी साधना आप लोगों को करनी चाहिए। एम जो है पहला बीज है, एम में तीन शब्द मिलते हैं, अ ए म, ये गुरु का बीज होता है। दूसरा जो मुख्य बीज है वो है ह्रीम, ह्रीम में ह र ई म, ये शक्ति बीज है, ठीक है। फिर क्लिम, क ल ई म, क्लिम Kali का बीज है। चौथा बीज पता नहीं आप में से कितनों ने सुना होगा, ट्रिम बीज मंत्र है, ट से ट्रिम, ये तेजो बीज मंत्र है। तेजो बीज मंत्र आप में से मैक्सिमम समझेंगे भी नहीं, वो आगे के अध्यात्म की चीज है, जो बढ़ेगा उसको बताऊंगा। फिर स्त्री शांति बीज होता है स्त्रिम, ये एक बहुत ही प्रभावी मंत्र है कलयुग का, स्त्रिम, ठीक है।
फिर क्रीम मंत्र है जो कि योग बीज है, श्रीम मंत्र है महालक्ष्मी का बीज है, और हिलरिम मंत्र है जो कि बगलामुखी के मंत्र को शांत करने के लिए भी किया गया, ये रक्षा बीज होता है। तो ये आठ मुख्य बीज हैं, इनकी इनकी साधना से ही साधना शुरू करनी चाहिए। आपको पहले ही डिसाइड कर लेना चाहिए कि आपको किस लिए बीज चाहिए। गुरु तत्व प्राप्त करना है, शक्ति तत्व प्राप्त करना है, Kali तत्व प्राप्त करना है, स्त्री तत्व प्राप्त करना है, योग तत्व को प्राप्त करना है, ठीक है, महालक्ष्मी आपको प्राप्त करनी है या फिर रक्षा के लिए आप कर रहे हैं। तो जब पहले एकाक्षरी से शुरू करेंगे तो फिर बहुत तरह के और जो है तंत्रों को आप कर पाएंगे, ठीक है।